आदे दे राज्जे राज्जे और उनकी राजधानिया बहुती असान त踏क से तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं एक असान ट्रिक और आप इसको कबी भी लाइफ टाइम यानि के सारी जिन्दगी कभी भी नहीं भूलेंगे तो चलो शिरू करते हैं राज्ये और उनकी राजधाने So, first of all, press subscribe for more updates You will see regular button And then share to gain more knowledge And like to motivate अगर आको परसन आए तो like जिरूर करें जी हाँ, number one, आंद्रप्रदेश आंद्रप्रदेश क्या है? राज्ये अब इसकी राजधानी है अम्रावती अब हम इसे कैसे याद रखें? भई, बहुत सारे राज्ये हैं अब याद रखना तो बड़ा मुश्किल हो जाता है तो चलिए, इसकी हम एक ट्रिक देखते हैं यह देखिए, यह है आंद्र ज्यानी कि अंधा आंद्र, अंधा कहलो और अंधा क्या कह रहा है? हाई, मरा, मरा, मैं तो मरा तो अंधा क्या कह रहा है? मैं तो मरा तो कितना आसान हो गया ना आंधर परदेश अम्रावती तो ये थी हमारी ट्रिक नमबर टू अरुनाचल परदेश तो क्या है रजयर अरुनाचल परदेश और इसकी राजधानी क्या है इटा नगर तो आप इसको हम कैसे याद रखें तो चलिए देखते हैं तो इसमें क्या है? पहला वर्ड हमारा तेखिए असान तरीक ढूंडेंगे हम इसमें से ये देखिए अरुन हमने इसमेंशे अरुन को ढूंड लिया और अरुन जो है कहीं जाना चाहता है अरुन कहारा है चल चल तो कहां पर चले वो, तो वो जा रहा है अपने नगर में, कहां पर जा रहा है वो अपने नगर में, तो उसका नगर क्या है, इटा नगर, तो आरुन कहां पर जाना चाता है, इटा नगर में, तो चलिए, नमबर थ्री, असम, अब असम जो है, उसकी राजधानी क्या है, बिस अब कैसे याद रखेंगे हम, असम, असम आपने सुना ही होगा, तो यहां की क्या famous होती है, चाय, असम की क्या famous होती है, चाय, और सभी जगाओं पर पी जाती है, यानि के सभी दिशाओं में, तो दिश से हम क्या बना देंगे, दिशा, तो दिश से क्या बना देंगे, दिशा तो असम की जो चाई है वो सभी दिशाओं में पी जाती है तो असम दिश्पर Next बिहार बिहार क्या है? राज्य अब इसकी राजदानी क्या है? पटना तो आप कैसे याद रखें? जी हाँ बड़ा यहां तरीक है अब बिहार में से हमने हार निकाल लिया अब हार गया हूँ मैं तो गई क्या गया हूँ? हार गया हूँ और हारने के कारण में क्या कर रहा हूँ? पिट पिट कर रहा हूँ यानि के पट पट कर रहा हूँ बहुत गुस्सा आ रहा है मैं पट पट कर रहा हूँ हार गया हूँ वही पटपट कर रहा हूँ तो भी हार की हमारी क्या आ गई पटना नेक्स्ट नमबर फाइड चतिस गड़ अब चतिस गड़ की क्या है राय पूर तो इसको कैसे हम याद रखेंगे अब इसमें से हमने क्या निकालना है चतिस क्या निकालना है चतिस अब चतिस रुपे हैं किन के पास है चतिस रुपे राय साब के पास तो चतिस गड़ राय पूर यानिके चतिस राय नेक्स्ट नमबर 6 राज्य गोवा राजधानी पंजी अब गोवा यानिके गो क्या होएगा गो यानिके जाओ यानिके जाओ तो किसको कह रहे हैं जाओ पंजी यानिके पंडजी अब पंडजी को कह रहे हैं बस चले जाओ आप यहां से इसको कह रहे हैं पंडजी को तो गोगो जाओ जाओ पंडजी जाओ जाओ नेक्स्ट नमबर 7 गुजरात गुजरात की राजधानी गांधी नगर तो आपको पता ही होगा वैसे तो सभी को गुजरात के कौन थे महात्मा गांधी जी कौन थे गुजरात के महात्मा गांधी जी तो गांधी simple हमने निकाल लिया तो गुजरात के कौन है गांधी जी तो राजधानी क्या होगी गांधी नगर next हरियाना हरियाना की चंडी गर तो हरियाना की क्या है चंडिगड तो हरियाना क्या जप रहा है हरी हरी भगवान का नाम हरी हरी और चंडी देवी का नाम जै माचंडी जै हरी हरी नेक्स्ट हिमाचल परदेश तो नमबर नाइन पर हमारा क्या है हिमाचल परदेश की क्या है शिमला क्या है शिमला तो क्या हो रहा है इसमें धिम यानि के बहुत ही बरब पहाडों में बहुत ही बरब बारी होती है बहुत ही तो क्या हो जाता है उससे सिलन शिम, सिलन हो जती है, सिलन तो क्या हो जती है, सिलन तो शी से सिलन next नमबर 10 जार, खंड की रांची अब इसमें से हमने क्या देखना है जार, क्या देखना है, जार यानि के जाडिया और कौन सी रहा पर चल रहे हैं हम रहा से रहा हम जाडियों की रहा पर चल रहे हैं जाडियों की रहा पर जिनों ने अभी तक सस्क्राइब नहीं किया वो सस्क्राइब और लाइक जरूर करें और घंटी का बटन दमाना ना भूलें चलिए आगे भढ़ते हैं नमबर 11 यानि के करनाटक तो करनाटक की राज़दानी क्या है? बेंगलूरू क्या है? बेंगलूरू तो क्या है? करनाटक में कोन है? ये देखिए करनाटक में कोन है? करनल साहब कर्ण ना यानि के कर्णल तो हमने क्या बना लिया कर्णल अब कर्णल कहां रहते हैं अपने बंगलों में रहते हैं कहां रहते हैं कर्णल साथ अपने बंगलों में रहते हैं तो कर्णा टक बंगलोरू नेक्स नमबर 12 केरल केरल की त्रिवन पूरम तो क्या आएगी केरल की त्रिवन पुरम तो क इसमें से हमने क्या निकालना है क तो का से क्या है क्रिष्ट भगवान क्या है क्रिष्ट भगवान और इसमें क्या है पूर अपने पूर में रहते हैं कहां रहते हैं अपने पूर में क्रिष्ट भगवान नेक्स्ट नमबर 13 मध्य परदेश की राजधानी भोपार क्या है भोपार तो इसमें से हमने क्या निकालने हैं मध्य मध्य क्या होता है बीच का हिस्सा मध्य क्या होता है बीच का हिस्सा अब क्या हो रहा है अब बीच में कोई क्या कर रहा है हमारे साथ अब मध्य में हैं बीच में अब हमारे साथ कोई क्या कर रहा है भोभो कुट्ता तो हमारे मध्य में आई जा रहा है बार बार हमारे बीच म नहीं आई जा रहा है और भूबो कम रहा है तो क्या हो इम अध्यापर्देश की भोपार नेक्स्ट नमबर 14 महाराष्ट अब महाराष्ट की क्या है मुंबई क्या है मुंबई तो इस में से हमने क्या देखना है महारास्ट में से महा राज क्या बनाएंगे हम महारास्ट को महा राज क्या बनाएंगे महा राज अब महाराज क्या कह रहे है बई क्या है बई क्या है महाराज क्या कह रहे है बई क्या है तो क्या होगी महारास्ट की मुंबई Next मनी पूर मनी पूर की क्या हुई इंफॉल क्या हुई इंफॉल तो मनी पूर में से हमने क्या निकाल ला हूँ मनी मनी क्या होती है धन क्या होती है धन यानि के मनी है उसके पास बहुत पैसा है धन है लेकिन कैसा है E यानिके इमानडारी वला तो उसका पैसा कैसा है इमानडारी वला Next 16 मेघहल्य क्या है मेघहल्य अब इसकी राजधानी क्या है शीलॉ शीलॉ अब मेघहल्य यानिके मेघ बादल मेग यानि के बादल अब बादल जब आते हैं तो बारिश बहुत करते हैं करते हैं ना बारिश अब बारिश ज़्यादा होने से क्या हो जाता है सभी तरह सीलन क्या हो जाती है सभी तरह सीलन पानी-पानी सा हो जाता है तो मेगाले शीला नेक्स्ट नमबर 17 मिजोरम मिजोरम यानि कि आईजवाल मिजोरम की क्या हुई आईजवाल अब मिजोरम में से हमने क्या निकाल लिया जोर क्या निकाल लिया जोर क्या निकाल लिया जोर अब इस में से क्या निकाल लेंगे हम आई क्या निकालेंगे आई अब क्या हुआ जोर जोर से मुझे कोई आवाज दे रहा था अब मैंने क्या कहा आई आई क्या कहा मैंने आई आई जोर जोर से आवाज निकालने पर क्या हुआ आई Next Number 18 Naga Land Naga Land की राजधानी Kohima क्या है Kohima अब Naga Land में से हमने क्या निकालने है येस समझ में आने लग गया ना नाग अब नाग के उने से क्या हो गया क्या हो गया बताओ Kohuram यानि के बोश शोर पड़ गया अब सारे लोग कह रहे हैं नाग आग आग नाग नाग Kohuram मच गया सारी तरह तो नाग लेंड की क्या होई Kohima Next Number 19 Odisha Odisha की राजदानी भूबने इश्वर अब Odisha Odisha में से हमने क्या निकाल लिया दिशा तो हमारे जो इश्वर होते हैं वो सभी दिशाओं में होते हैं तो हमने यहां से श्वर यानि के इश्वर इश्वर तो दिशाओं में सभी तरफ क्या होते हैं इश्वर तो हमने इसमें इश्वर निकाला तो क्या होगी Odisha की इश्वर Next पंजाब हमने पहले हर्याना भी पढ़ा था तो हर्याना की भी क्या थी चंडिगड और पंजाब की भी क्या है चंडिगड तो पंजाब में बहुत शोर पढ़ रहा है पंज़ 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 आप जी क्या हो रहा है? राज राज करने वाले की जैहो राज करने वाले की जैहो Next, number 22 सिक्किम सिक्किम गंग टॉक सिक्किम यानि के सिक्के ही सिक्के है किसी के पास सिक्के, यानि के पैसा, सिक्के ही सिक्के हैं, अब गंग, यानि के गंगा, अब गंगा जी में जब शनान करते हैं न लोग, तो क्या करते हैं करने से पहले, उसमें एक सिक्का डाल देते हैं, तो सिक्के गंगा, तो सिक्के गंगटॉक, नेक्स्ट 23 तमिल नाडू अब तमिल नाडू की क्या हुई चिन्नाई अब इस में से हमने क्या निकालना है तमिल अब तमिल क्या है हमारे लिए बैं नई सी भाषा है हमें तो आती नहीं है तो तमिल नई तमिल नई जिन्नों ने अभी तक भी सस्क्राइब नहीं किया वो सस्क्राइब और लाइक जिरूर कर लें और घंटी का बटन दवाना ना भूलें ताकि वो हमारी और भी इजी ट्रिक्स वाली वीडियो देख सकें नेक्स्ट नमबर 24 तेलंग गाना तेलंग गाना यानि कि हैद्राबाद क्या हुई इसकी राज़दानी हैद्राबाद अब क्या हुआ जी इसमें से हमने क्या निकालना है तेल अब तेल लेने के लिए कहां जाना पड़ रहा है दर्बार में कहां जाना पड़ रहा है दरबार में तो तेल लेने चलते हैं जी दरबार में तो तेलंगाना है दरबाद नेक्स्ट त्रिपुरा त्रिपुरा की क्या हुई अगर तला देखे बेरी इजी कैसे ट्रिकेस की त्रिपुरारी त्रिपुरा को हम त्रिपुरारी यानि के भगवान शेव भगवान शेव को तिरुपुरारी भी कह जाता है तिरुपुरा तिरुपुरारी तो भगवान जी के आगे हमने क्या जलानी है अगर बत्ती अगर बत्ती तिरुपुरारी भगवान के आगे हम अगर बत्ती जलाएंगे तो क्या हुआ तिर्पुरा अगरतला नेक्स्ट ट्वेंटी सिक्स उत्तर पर्देश उत्तर पर्देश लखनौ उत्तर पर्देश लखनौ अब क्या हो रहा है उत्तर क्या है इसमें उत्तर यानि के जवाब आंसर देना अब इसमें से लखन लखन जी को कहा जा रहा है उत्तर दो भई उत्तर दो लखन उत्तर परदेश की क्या हो गई लख ना हो गई next 27 उत्तरा खंड देहरा दून क्या होई इसकी राजधानी देहरा दून अब उत्रा खंड में से हमने क्या निकालना है खंड यानि के टुकडे टुकडे खंड का मतला होता है टुकडे टुकडे होना किसी चीज के तो इसमें क्या हुआ देहे यानि के शरीर अब शरीर के क्या हो गए टुकडे टुकडे खंड खंड हो गए खंड देहे, यानि के खंड-खंड हो गए देहे के, तो उत्रा खंड देहरा दो, next, number 28, पश्चिम बंगाल, कॉलकाता, क्या आएगा, कॉलकाता, पश्चिम बंगाल की राजदानी, कॉलकाता, तो इसमें क्या आएगा, देखिए, इसमें से हमने निकालना है, गाल, होते हैं न हमारे गाल छेहरे पे, गाल होते हैं, अब गाल कैसे हो गए हमारे, काले काले हो गए, कैसे हो गए, काले काले हो गए, तो क्या हुआ, पश्चिम बंगाल में, कॉलकाता, यानि के हमारे जो गाल है, वो काले काले हो गए, झाल झाल